आज हमारे देश में, हिंदुस्तान की संस्कृति में, हमारे को आपने देखा पिछले हफ्ते के एपिसोड में कि किस प्रकार के डर हमें हैं। और इसी तरह से अगर एक गैलप ऑर्गेनाइजेशन संस्था है अमेरिका की, वो बड़ा रिसर्च करती है। 2005 में उन्होंने रिसर्च किया अमेरिका में, लगभग चालीस हज़ार लोगों से इंटरव्यू किया उन्होंने, और उन्होंने पूछा कि उन्होंने देखा कि टॉप दस डर किस प्रकार के हैं लोगों के मन में। आप देखिए क्या लगता है आपको, क्या डर उनको लगा होगा? मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। सबसे पहला डर उनको है टेररिस्ट अटैक का। हमारे यहाँ किसी ने भी टेररिस्ट अटैक की बात नहीं की, डर लगता है, कहा किसी ने क्या? दूसरा, स्पाइडर से डर लगता है। तीसरा, डेथ से डर लगता है, मैं मर ना जाऊं। ये टॉप दस डर हैं जो उन्होंने लिखे। बीइंग ए फेलियर, ये कॉमन है थोड़ा। Being a failure is the fourth one. पांचवा, वॉर से डर लगता है, कहीं विश्व में वार ना हो जाए। क्रिमिनल और गैंग वायलेंस से डर लगता है, रोज देखते हैं वहां पे यही होता है, गैंग वायलेंस बड़ी है वहां उस देश में। लोनलीनेस, अब हमारे तो किसी ने नहीं कहा कि लोनलीनेस से मुझे डर लगता है, क्योंकि लोनली हम हैं ही नहीं, चारों तरफ हमारे लोग हैं, नियर डियर सब तरह के दोस्त हम लोग, बल्कि we have too many of them. The future, मेरा भविष्य क्या होगा। न्यूक्लियर वॉर नंबर नाइन, कि न्यूक्लियर वॉर ना हो जाए वर्ल्ड में। और दसवां ड्रग एडिक्शन। ये दस टॉप के डर अमेरिका की पब्लिक को है। और अगर हम अपने शास्त्रों को देखें, हम अपनी किताबों को देखें, क्योंकि डर भी जो बताया गया हमारे शास्त्रों में, जो चीज़ें हम चाहते हैं लेजिटिमेटली, जो शास्त्रों में किताबों में कहा गया कि ये तुम्हारे सुख डिफाइन किए गए हैं लाइफ में एक गृहस्थ व्यक्ति के लिए। कोई बैचलर है तो अलग बात है, कोई सेंट है तो अलग बात है, लेकिन नॉर्मल लिविंग पर्सन के लिए, ह्यूमन बीइंग के लिए चार सुख बताए गए। और अगर उसका रिवर्स होगा तो उसका डर लगेगा। चार ही चीज़ें बताई। और क्या कहा उन्होंने? पहला सुख निरोगी काया, प्रायोरिटी भी बताई, इन ऑर्डर ऑफ प्रायोरिटी। पहला सुख निरोगी काया, हेल्थ मेरी अच्छी रहनी चाहिए। दूसरा सुख पास में हो माया। मानोगे इस बात को? नहीं, पर माया को दूसरा नंबर दिया, हेल्थ को पहले नंबर दिया। और आज की हमारे मटेरियलिस्टिक सोसाइटी में हो क्या रहा है कि माया को पाने के लिए काया को भूल जाते हैं, हेल्थ को छोड़ जाते हैं। तीसरा सुख गुणवंती नारी, पार्टनर अच्छा होना चाहिए। ये लड़कों के लिए, लड़कियां रिवर्स कर लेना उसमें कि मुझे बॉयफ्रेंड मेरी चॉइस का मिले, अच्छा मिले। तीसरा सुख गुणवंती नारी, चौथा सुख संतान हो आज्ञाकारी। चार सुख प्रायोरिटी में बताए और इन्हीं से डर डर भी बताया कि अगर कल को मेरी सेहत ठीक नहीं रही तो मैं कैसे अपने देश की, अपने समाज की, अपने परिवार की देख रेख कैसे कर सकूंगा। हर चीज़ में ये लिखा है कि मैं, क्योंकि हम एक सामाजिक प्राणी है, उस तरह से उन्होंने सब सोचा। दूसरे का काम कैसे कर सकूंगा। पास में हो माया, माया नहीं होगी तो मेरी लेजिटिमेट इच्छा कैसे पूरी होगी। आप लोग एक्सपीरियंस करते होंगे ज़रूर, जहाँ पे बॉयफ्रेंड गलत मिला या गर्लफ्रेंड गलत मिली तो लाइफ बिकम्स हेल। पढ़ाई भी नहीं, पेरेंट्स से भी मुंह छुपाते घूम रहे हैं, दोस्तों से भी मुंह छुपाते घूम रहे हैं। लाइफ में देखिए, अगर पार्टनर, लाइफ पार्टनर ठीक नहीं मिला तो क्या करेंगे। जबकि वेस्टर्न सोसाइटीज़ में सत्तर परसेंट शादियाँ डाइवोर्स में होती है। तो इस देश की तो बड़ी अलग सी बात है। और अगर जैसे मैंने, मैं अभी कहता हूँ कई बार, मुझे कई लोगों ने पूछा कि आप क्या बात आजकल आप ये शो करते हो, उधर करते हो, बिजनेस में ध्यान नहीं देते हो। तो मैंने उनको कहा कि भैया मेरे ख्याल से अगर मैंने सक्सेसर मेरे अच्छे हैं और नेक्स्ट जनरेशन अच्छी है तो सब ठीक है। और उसके लिए हमारे किताबों में क्या लिखा कि पूत कपूत तो क्यों धन संचय। अगर बेटा आपका नेक्स्ट जनरेशन वाला अगर कपूत निकलेगा तो आप जितना मर्जी बना के छोड़ जाइए वो बेकार कर देगा। पूत कपूत तो क्यों धन संचय और पूत सपूत तो क्यों धन संचय। सपूत होगा तो अपने आप बना लेगा। तो इन्हीं चार बातों से डर लगने का हमारे यहाँ प्रावधान किया उन्होंने कि बच्चा संतान गलत ना निकल जाए। संतान अगर गलत निकल गई तो माँ बाप की लाइफ हेल हो जाती। माँ बाप भी इसी बात से डरते होंगे कि कल को मेरा बच्चा गलत ना निकल जाए। इसी वजह से कुछ गलतफहमियाँ जनरेशन गैप में जो आपने कहा वो होती, क्योंकि उनको इस बात से डर लगता है। ये चारों में से एक चीज़ है।